कुल्लू जिला में विधानसभा चुनाव को लेकर भाजपा और कांग्रेस के प्रत्याशी गांव-गांव में चुनाव प्रचार कर रहे हैं। वहीं कुल्लू सदर विधानसभा के कांग्रेस प्रत्याशी सुंदर सिंह ठाकुर ने मंगल घाटी में चुनाव प्रचार किया। इस दौरान कांग्रेस प्रत्याशी सुंदर सिंह ठाकुर ने भाजपा सरकार पर निशाना साधते हुए सरकार पर कुल्लू में सरकारी नौकरी में बेरोजगारों के साथ खिलवाड़ का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि प्रदेश की जनता आने वाले भविष्य को लेकर चिंतित है और आने वाले विधानसभा चुनावों में जनता कांग्रेस पार्टी को वोट देकर कांग्रेस की ही सरकार बनाएगी।
मैं जनता के बीच में विकास के मुद्दे पे लेके जा रहा हूँ। मुझे कोई रोने धोने की ज़रूरत नहीं है कि मैं आँसू निकालूं। आज हमने विकास किया है। हमने सभी वर्गों को, सभी जो है महिला मंडल हो, युवा मंडल हो, बुजुर्ग हो, सभी के लिए मान सम्मान हमने दिया है। और ख़ासतौर पे ये जो दाराकोठी चौंग में है, यहाँ पे अपार संभावनाएँ हैं कि यहाँ पे पानी की कुछ कमियाँ थी, हमने वो उसको भी पूरा करवाया। और आज मुझे खुशी है कि लोग इस बात को मानते हैं कि चौंग में पंद्रह दिन के रिकॉर्ड टाइम में मैंने यहाँ पे शौच से यहाँ तक पानी लेकर आया था। ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी जो हुई थी। लेकिन आज मुझे खुशी है कि मैं विधायक प्राथमिकता के तहत काफ़ी काम करवा रहा हूँ। कुछ नेता कह रहे हैं कि मैं बोलता है, भाई जब जब विधायक मैं आज के दिन में हूँ तो मैं ही बोलूँगा। मैं ये तो नहीं बोल सक, सकता कि तुमने किया है। तुमने 40-50 साल राजनीति में रहे, आप एक एक काम बताइए जो आपने करवाया हो। लेकिन आपने जो है आ, लोगों को, इस क्षेत्र की जनता को बहुत पिछड़ा रखा है। यहाँ पे बहुत सारी समस्याएँ। आज आपने अस्पताल में डॉक्टरों की कमी थी तो आप नेतागण जो है भारतीय जनता पार्टी के जो छोटे नेता बड़े नेता एक भी शब्द नहीं बोलते थे। पचास पचास दिन हम हड़ताल पे बैठे, एक भी शब्द नहीं बोलते थे डॉक्टरों की कमी है, पानी की कमी को लेकर कुछ नहीं बोलते। यहाँ पे पुल बनने थे उनकी कमी के लिए कुछ नहीं बोलते। कुल्लू के जो है रोजगार बाहर के मंडी के लोगों को दिया गया, सारे पैरा पंप ऑपरेटर सारे बाहर से भर्ती हुए, कुल्लू विधानसभा के लोगों की अनदेखी हुई। उसके साथ में अभी अभी हाल ही में सतारा टिम्बर वॉचर जो कांगड़ा से भेजे गए थे, हमने रोका है, हमने उनको ज्वाइन नहीं करने दिया। सतारा टिम्बर वॉचर यहाँ पे भेजे थे। क्या कुल्लू के नौजवान वैसे ही हाथ धरा बैठेगा? और इन सारे मुद्दों पे आज मैं जनता के बीच में आया हूँ, भारी समर्थन मिल रहा है, बहुत प्यार मिल रहा है, सच में बहुत अच्छा लगा है जो इनके साथ लगाव है, खासतौर पे महिलाएँ, युवा, नौजवान और ये बुजुर्गगण, किसान, बागवान बहुत त्रस्त है। आज जो जितनी हमारी सस्ती दवाइयाँ थी, इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, खाद के मूल्य कहाँ पहुँच गए। अब ये ठगी नहीं चलेगी कि आप किसान सम्मान के तहत हमारे जो दवाइयाँ और खाद से लुटा हुआ पैसा 2000 वापस करेंगे और सम्मान निधि कहेंगे, ऐसा नहीं है। हमें एक जो है लागत मूल्य को कम करना होगा कृषि के और बागवानी का, और उसके साथ में युवाओं को रोजगार देना होगा, महिलाओं को मान सम्मान देना होगा, अस्पतालों में डॉक्टर लाने होंगे, हमारे को कनेक्टिविटी को बेहतर करना होगा। इसके ऊपर मैं जनता के पास जा रहा हूँ। मैं कोई और कोई भी और बात नहीं कर रहा हूँ, ना कोई देवनीति की बात कर रहा हूँ, ना कोई भावनात्मक अपील कर रहा हूँ, लेकिन इतना ज़रूर ज़रूर है कि क्षेत्र की जनता आने वाले भविष्य को लेकर सच में चिंतित है और हमारे साथ चल।
सिटी चैनल के लिए कुल्लू से तुलसी भारती की रिपोर्ट।